नमस्कार, आप देख रहे हैं next9life और मैं हूं आपके साथ अंकिता मिश्रा। shraddha walker के केस में बार-बार तारीखें आगे बढ़ाई जा रही हैं। shraddha walker के केस में साकेत कोर्ट क्यों कोई फैसला नहीं ले पा रहा है? क्या सच में आफ्ताब पूनावाला को जेल के अंदर ही किसी का सहयोग मिल रहा है? जी हाँ, ऐसी बातें अब धीरे-धीरे उभर करके सामने आ रही हैं। दरअसल shraddha walker के केस में अब आफ्ताब के खिलाफ सुनवाई 7 मार्च तक के लिए टाल दी गई है। 7 मार्च को एक बार फिर से कोर्ट में सुनवाई की जाएगी और इस बार आफ्ताब पूनावाला के खिलाफ जो भी बयान पेश करने होंगे वो सीमा समृद्धि कुशवाहा करेंगी। फिलहाल इस पूरे मामले में अभी तक ये पुष्टि नहीं हो पाई है कि क्या सीमा समृद्धि कुशवाहा ने time bound fast track court की मांग की है या फिर नहीं। यूं तो आपको बताएं कि सीमा समृद्धि ने इसका बयान पहले ही दे दिया था। उन्होंने कहा था कि वो इस पूरे केस में time bound fast track court की मांग करेंगी, उनकी याचिका डालेंगी, मगर अभी तक इस बात की पुष्टि नहीं हो पाई है कि क्या उन्होंने याचिका डाल दी है या फिर याचिका अभी नहीं डाली गई। और अगर नहीं डाली गई है तो फिर सीमा समृद्धि की ओर से याचिका में क्यों देरी की जा रही है? वहीं लोग भी इस बात को जानना चाहते हैं कि आखिर आफ्ताब के केस में इतनी ढिलाई क्यों बरती जा रही है, क्यों देरी हो रही है और क्यों बार-बार कोर्ट इसमें अपना, अ, समय दे रही है। फिलहाल अगर बात करें चार्जशीट की तो एक बार फिर से बताते हैं कि आफ्ताब पूनावाला ने पुलिस को गुमराह करने के लिए क्या-क्या साजिश रची और कैसे-कैसे चार्जशीट में उन सभी साजिशों का खुलासा हुआ। जिक्र करते हैं सबसे पहले shraddha walker की हड्डियों को लेकर के। दरअसल एक रिपोर्ट में यह भी सामने आया था कि आफ्ताब पूनावाला ने shraddha walker की न केवल हड्डियों को पीस दिया बल्कि उसकी हड्डियों को, अ, सड़क, अ, सड़क पर गिरा दिया। उसमें कुछ उंगलियों की हड्डियां थी, जो भी छोटी-छोटी हड्डियां होती हैं जिसे वो पीस सकता था। लेकिन जब पुलिस ने इसकी तफ्तीश की तो उसे पता चला कि ये बयान आफ्ताब ने पुलिस को गुमराह करने के लिए दिया था। दरअसल आफ्ताब पूनावाला ने, अ, shraddha walker की कोई भी हड्डी नहीं पीसी थी, ये बयान झूठा निकला। हालांकि, अ, इस बयान को देने के पीछे क्या मकसद था इस बात की भी पुष्टि अभी पुलिस ने नहीं की है, मगर अनुमान ये लगाया जा रहा है कि आफ्ताब के खिलाफ पुलिस कोई आगे कार्रवाई ना करे, इसकी जांच पड़ताल ना हो और shraddha walker की हड्डियां ढूंढने की पुलिस कोशिश करे ही ना, इसलिए उसने इस तरीके का पैतरा आजमाया। अब देखना यह है कि इस पूरे केस में पुलिस कौन सा रुख आजमा रही है, क्योंकि अभी तक आफ्ताब के केस में पुलिस ने कई ऐसे सबूत बरामद नहीं किए हैं जो कोर्ट में पेश करने ज़रूरी हैं, चाहे वो हथियार की बात हो या फिर मोबाइल फ़ोन या फिर श्रद्धा के धड़ की बात करें, अभी तक ये सबूत पुलिस के हाथों से नदारत हैं। अब देखना ये है कि इसमें पुलिस कैसे एक्शन लेती हो और क्या-क्या पैतरे आजमा कर आफ्ताब पूनावाला से सच उगलवा पाती है। वहीं अगर जिक्र करें कि आखिर आफ्ताब के संबंध कहां-कहां तक थे, चार्जशीट में इस बात का भी खुलासा हुआ है कि आफ्ताब के संबंध न केवल दिल्ली और हरियाणा तक सीमित थे, बल्कि उसके संबंध दुबई तक थे। तो क्या ऐसा माना जा सकता है कि इस पूरे केस में आफ्ताब को कहीं दुबई से कोई समर्थन मिल रहा हो? हालांकि दुबई से कौन सी वो महिलाएं थी या गुरुग्राम से कौन सी महिलाएं थी जो आफ्ताब के संबंध में थी और आफ्ताब के बारे में वो कितना कुछ जानते थी, अभी इस चार्जशीट में इस बात का जिक्र नहीं किया गया। फिलहाल अगर बात करें आफ्ताब के फ़ोन की, तो आफ्ताब ने कई ऐसे डाटा को डिलीट कर दिया है जो कि श्रद्धा वालकर के संबंध में हो सकता है। फिलहाल पुलिस उस डाटा को भी रिकवर नहीं कर पाई है। हालांकि बात करें अगर न्यूरोसाइकोलॉजिकल नार्को टेस्ट की या फिर पॉलीग्राफिक टेस्ट की, तो इन टेस्ट के रिपोर्ट्स भी आ चुके हैं। मगर इन टेस्ट के रिपोर्ट में भी ये खुलासा किया गया था कि आफ्ताब ने बड़ी ही चालबाजी से जो बयान है उसमें गड़बड़ी करने की कोशिश की थी। खुद फॉरेंसिक डॉक्टर ने इस बात का जिक्र किया था कि पॉलीग्राफिक टेस्ट में आफ्ताब पहले भी गड़बड़ियां कर चुका है, इसलिए उसका न्यूरोसाइकोलॉजिकल टेस्ट करने की ज़रूरत है। इस बात की खुद कोर्ट ने परमिशन दी थी। फिलहाल न्यूरोसाइकोलॉजिकल टेस्ट के आधार पर कोर्ट क्या फैसला लेता है और 7 मार्च को इस पर क्या फैसला होगा, वो भी काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प रहेगा देखना। और अगर बात करें इस पूरे चार्जशीट में कि और कौन-कौन से ऐसे खुलासे हुए आफ्ताब और श्रद्धा को लेकर के, तो एक बहुत बड़ा खुलासा ये हुआ था कि आखिर आफ्ताब ने क्यों श्रद्धा की जान ली। आपको याद होगा कि पहले जब आफ्ताब के बयान सामने आ रहे थे तो आफ्ताब ने उसमें शादी का जिक्र किया था। श्रद्धा वालकर बार-बार उस पर शादी का दबाव डालती थी। अब ऐसे में सबसे पहले पुलिस ने इस बात को मान लिया और ये भी सामने आने लगा कि आफ्ताब ने अपना जुर्म कबूल कर लिया है। मगर जब इसकी पूछताछ आगे बढ़ी और सबूत सामने आए तो पता चला कि आफ्ताब ने अपना पहला बयान ही झूठा पेश किया है। दरअसल बात यहाँ पर शादी की थी ही नहीं, बल्कि आफ्ताब से लगातार श्रद्धा वालकर के झगड़े होते रहते थे। झगड़ा इतना ज़्यादा होता था कि कभी-कभी श्रद्धा वालकर ऑफिस तक न, नहीं जाती थी। दफ्तर से कई बार आफ्ताब और श्रद्धा ने छुट्टी ली है और साथ ही उस रात का भी सीसीटीवी फुटेज पुलिस के हाथ लगा है, जिसमें ये साफ देखा जा रहा है कि उस रात यानी कि 17 मई की रात श्रद्धा वालकर अपने घर में थी ही नहीं। यही बात थी कि आफ्ताब ने गुस्से में आकर के उसकी जान ले ली, क्योंकि श्रद्धा वालकर किसी दूसरे दोस्त से मुलाकात करने के लिए गई थी। और अगर बात करें यहाँ पर पुलिस के पुलिस जांच में आए डॉक्टर के बयानों की और डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शंस की, उसमें भी ये साफ नज़र आ रहा है कि कई बार आफ्ताब पूनावाला के साथ श्रद्धा वालकर के झगड़े होते थे और ना केवल झगड़े होते थे बल्कि वो काफ़ी ज़्यादा चोटिल भी हुई थी। और अगर बात करें यहाँ पर विकास वालकर, जो कि श्रद्धा वालकर के पिता हैं, वो कई बार अपना बयान पेश कर चुके हैं और इस बात का भी जिक्र कर चुके हैं कि जब वो आफ्ताब के परिवार वालों से मिलने के लिए गए तो आफ्ताब के परिवार वालों ने भी सब कुछ जानते हुए ये बात नहीं बताई कि आखिर श्रद्धा और आफ्ताब दिल्ली में कहाँ रहते हैं। हालांकि जब इस पूरे बात का खुलासा दोस्तों के ज़रिए हुआ तो फिर श्रद्धा वालकर के पिता आफ्ताब ने महाराष्ट्र में एफआईआर दर्ज करवाई और इस पर एक्शन लिया गया। बात करें अगर महाराष्ट्र सरकार की, तो महाराष्ट्र का सरकार ने अभी तक इसमें कोई स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं लिया है। आपको याद होगा कि देवेंद्र फडणवीस से मुलाकात करने के लिए खुद विकास वालकर गए थे और इस बात की मांग की थी कि इसमें एसआईटी का गठन हो गठन हो और जल्द ही जल्द इसमें कार्रवाई की जाए। मगर दिल्ली पुलिस की बात करें या फिर महाराष्ट्र सरकार की या फिर महाराष्ट्र पुलिस की, इन तीनों की इसमें काफ़ी ज़्यादा लापरवाहियाँ देखी गई हैं। अब तक आफ्ताब का केस शायद इस वजह से भी पूरा ना हो पाया हो क्योंकि इसे उस तरीके से नहीं देखा जा रहा है, इसे उस तरीके से ट्रीट नहीं किया जा रहा, या फिर यूँ कहे कि बार बार हो रही फास्ट ट्रैक कोर्ट की मांग को टाल दिया जा रहा है। देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि 7 मार्च की सुनवाई में आफ्ताब पर कौन सा फैसला लिया जाता है और क्या 7 मार्च की सुनवाई का दिन आफ्ताब पूनावाला के लिए उसकी ज़िंदगी का आखिरी दिन बन पाएगा या फिर नहीं। आज के इस रिपोर्ट में इतना ही। देखते रहें next9life.